हेलो दोस्तों, यह चुनार किले की तीसरी और आखिरी वीडियो है। देखिए दोस्तों, यह रास्ता फांसी घर तक जाता है, तो चलिए फांसी घर देखने के लिए चलते हैं। असल में यह कोई रास्ता नहीं है, रास्ते तो सब बंद हो चुके हैं। यह हम जैसे घुमक्कड़ों ने जाने के लिए एक रास्ता बना लिया है। यह बहुत ही खतरनाक रास्ता है, इसलिए हमें बहुत संभल कर चलना पड़ेगा। चलते चलते हम किले का इतिहास भी बताते रहेंगे। देखिए आगे हमारे एक साथी हैं जो हमें रास्ता बता रहे हैं। किले की पिछली वीडियो में हमने जाना चंद्रकांता महल असल में rani sonwa mandap है। मौत का kuan असल में पानी पीने के लिए और स्नान करने के लिए kuan था। और किले की निचली इमारतों में सांपों की बहुत बड़ी मात्रा में होना भी एक अफवाह ही है। आज हम जानेंगे किले के तहखाने में हजारों टन खजाना छिपा होने का राज। स्थानीय लोगों का पूर्ण विश्वास है कि यहाँ सोना दबा है, लेकिन जानकारों और इतिहासकारों का कहना है कि बारह से भी अधिक राजाओं ने यहाँ राज किया है, तो शायद उनका सोना यहीं छिपा रह गया हो। देखिए यहाँ से अब नीचे को कूदना है। हमारे साथी तो कूद चुके हैं, अब हमें भी बहुत सावधानी से नीचे उतरना है। थोड़ी सी भी असावधानी हमें चोट पहुंचा सकती है। टेढ़े मेढ़े रास्ते के अलावा भी यहाँ पे कीड़े और सांपों का भी खतरा है। फांसी घर या कैद खाना किले के किसी सुनसान जगह पे ही बनाया जाता था, जैसा कि यहाँ पे है। यहाँ कभी सैनिकों की चहल पहल हुआ करती थी, लेकिन देखिए अब यह जंगल बन चुका है। दोस्तों, हम खजाने की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिलता है जो वास्तव में बताता है कि यहाँ खजाना छिपा हुआ है। कहा जाता है आज़ादी के बाद काशी नरेश ने भारत सरकार से यह किला मांगा था और इसके बदले भारत का सारा कर्जा चुकाने की बात कही थी, लेकिन तत्कालीन प्रधानमंत्री ने इस बात के लिए मना कर दिया था। देखिए हम उतनी ऊंचाई से नीचे आ चुके हैं, अभी हमें और नीचे जाना है फांसी घर देखने के लिए। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बताया था कि किले के दो साइड से गंगा बहती है, तो देखिए गंगा का खूबसूरत नज़ारा। काशी नरेश का इस किले को अपनी निगरानी में रखने का उद्देश्य सिर्फ खजाना हो सकता है। इसी बात को आधार मानकर यहाँ के लोग मानते हैं कि खजाना किले में दबा हुआ है। देखिए हम सीढ़ियों के बगल में जो किनारी बनी होती थी उसके माध्यम से हम नीचे जा रहे हैं और सीढ़ियों पर किस तरीके से यहाँ पे झाड़ियाँ और पौधे उगाए हैं। तो चलिए अब हम सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं।
यह दुर्गम रास्ता इस किले का वाकई एक खूबसूरत अनुभव रहेगा। देखिए, हमें कैमरे को बचाना पड़ रहा है। अगर भारत सरकार इस किले का रखरखाव रखे तो देखिए कितना खूबसूरत पर्यटन स्थल बन सकता है। अच्छा, मन में विचार आता है कि राजा महाराजा पुराने समय में किले या महल किसी पहाड़ी या नदी किनारे ही क्यों बनाते थे या किलों में सुरंगें क्यों बनाते थे? इसका जवाब हम बताते हैं। इससे पहले ये देखिए कि किस प्रकार हम झाड़ियों में होते हुए नीचे जा रहे हैं। दोस्तों, इस कठिन काम के लिए एक लाइक तो बनता ही है और ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हम फांसी घर के काफ़ी करीब आ चुके हैं। जैसा कि हमने बताया कि इस किले पे कई राजाओं के अधिकार रहे हैं, तो पहले हम मुग़ल काल के फांसी घर को दिखाते हैं। काफ़ी परेशानियों के बाद आखिरकार हम फांसी घर पहुंच ही चुके हैं। पहले हम फांसी घर के बाहर का नज़ारा देखते हैं, उसके बाद अंदर चलेंगे। दोस्तों, हम बहुत आसानी से यहाँ बात कर रहे हैं, लेकिन एक समय था कि यहाँ आने में लोगों की रूह कांप जाती थी। ये वो जगह है जहाँ पे फांसी देने के बाद सब गंगा में बहा दिया जाता था। उस समय अपराधी के सबको परिजनों को नहीं दिया जाता था, सीधे गंगा में बहा दिया जाता था। प्राचीन समय में सबसे डरावनी जगह किले की यही थी। यहाँ पर जिसको फांसी दी जाती थी और फांसी देने वाला जल्लाद ही हुआ करते थे। यह वो खिड़की है जिससे राजा फांसी का ऑर्डर देते थे। हम यहाँ बेखौफ होकर घूम रहे हैं, लेकिन न जाने कितने लोगों को यहाँ जल्लाद द्वारा मौत के घाट उतारा गया होगा। चुनार किले का मुगल कालीन डरावना फांसीघर यही है। दोस्तों, ये अंग्रेज़ों के समय का वाटर पंप है। इसी के माध्यम से पूरे चुनार किले में पानी की सप्लाई होती थी। उस समय बिजली तो थी नहीं और यहाँ पे कोई कोयले का भी ऐसा कुछ निशान नहीं मिलता है, तो यह किस टेक्निक पे काम करता था, ये भी एक सोचने वाली बात है। ये देखिए चुनार किले की मजबूत दीवारें जो बरसों से गंगा के पानी से किले को बचा रही हैं।
अब हम अंग्रेज़ों के समय के फांसी घर को देखने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। रास्ता अभी भी झाड़ियों और परेशानियों से भरा हुआ है। अंग्रेज़ों के शासनकाल में यहाँ पर अंग्रेजी सैनिक किले की सुरक्षा के लिए पेट्रोलिंग किया करते थे। देखिए, मेन रास्ते पर तो झाड़ियाँ और घास उगाई है, तो हमें रास्ते की किनारी पे चलना पड़ रहा है और रास्ते के बगल में नीचे देखिए गहरी खाई है, तो हमें संभल कर चलना पड़ेगा। दोस्तों, हम बात कर रहे थे दुर्गम जगहों पे किले क्यों बनाए जाते हैं। इसका एक ही कारण है, प्राचीन समय में राजा एक दूसरे से आपसी मतभेद या सीमा विस्तार के कारण लड़ते रहते थे, इसीलिए किले को ऐसी जगह बनाया जाता था कि आसानी से कोई हमला ना कर सके। अगर कोई हमला करे भी तो दूर से ही पता चल जाए। किले के चारों ओर ऊंची चार दीवारें होती है, जिससे कोई आसानी से अंदर ना घुस सके। अक्सर ऐसे किलों से जीतने के चांस ज़्यादा होते थे। फिर भी अगर परिस्थितियां विपरीत होती थीं तो सुरंग के माध्यम से राजा बच निकलते थे। इसीलिए महलों या किले में खुफिया सुरंगें होती हैं। देखिए, यही सामने चुनारगढ़ का खूबसूरत पुल है। आखिरकार हम अंग्रेज़ों द्वारा बनाए गए फांसी घर पर आ चुके हैं। ये बहुत ही डरावनी और ख़तरनाक जगह है। किले पर घूमने वाले लोग यहाँ नहीं आते हैं। ये सामने ही फांसी घर है। अंग्रेज़ों द्वारा यहाँ पर फांसी दी जाती थी। दोस्तों, इमारत में जाने के लिए ये एक खुफिया और डरावना रास्ता है। तो दोस्तों, इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।